गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। जी हाँ नाजरीन, पांचवें t20 मैच में पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को 42 रन के एक बड़े मार्जिन से शिकस्त दे दी है। ये शॉकिंग न्यूज़ आपको अभी जब आप सुबह संडे को उठे होंगे और अचानक आपको पता चलेगी तो यकीनन आप शॉक होंगे, या फिर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो सुबह उठे होंगे पाँच बजे, उन्होंने मैच देखा होगा, पाकिस्तान की बैटिंग देखी होगी, बीस ओवर में एक सौ पैंतीस रन देखे होंगे और दोबारा कंबल उठाया होगा और सो गए होंगे। अब जब दोबारा वो उठेंगे तो उनको जब ये शॉकिंग न्यूज़ मिलेगी कि पाकिस्तान 42 रन से जीत चुका है तो यकीनन वो पूरा दिन शौक में ही गुजारेंगे अपना। क्या सिनेरियो बना, कैसा ड्रामाई मैच रहा आज का, इस टॉपिक पर आज बात करेंगे। और कप्तानी कैसी रही शाहीन शाह अफरीदी की फाइनली, उस पर भी बात करेंगे। और आज क्या अजीब सी प्लेइंग इलेवन थी उस पर भी बात करेंगे। पूरी मैच की हाईलाइट पहले शुरू करते हैं। आए ज़रा सबसे पहले बात करते हैं टॉस की। शाहीन शाह अफरीदी ने आज टॉस जीता और एक दिलेराना फैसला किया, एक मर्दों वाला फैसला किया और बैटिंग खुद करने का सोचा। जी हाँ नाजरीन, टॉस जीतने के बाद पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करने का फैसला किया। आज ही प्लेइंग इलेवन पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर आएंगे ज़रा हाईलाइट की तरफ। आज पाकिस्तान ने काफ़ी चेंजिंग अपनी प्लेइंग इलेवन में की। भाई आपने सीरीज़ शुरू होने से पहले एक बात कही थी कि हम बाबर और रिजवान को जो है वो दो से तीन मैचेस में रेस्ट दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उनको पांचों मैचेस खिलाए गए। आज की चेंजिंग्स भी कुछ इस तरह से हुई जिनका कोई तुक नहीं बनता था, क्योंकि रिजवान आज से आज वाले मैच से पहले जो लास्ट मैच रहा, चौथा मैच न्यूजीलैंड के साथ, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जब आए तो वो एक चीज़ को बार बार कहते हुए नजर आए कि हम रोटेशन पॉलिसी में हैं, हम खिलाड़ियों का बैकअप तैयार कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, तो हमें रिजल्ट इस तरह आएंगे और इस तरह आ सकते हैं। हार हमें पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी हम हार हम हार रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम रोटेशन पॉलिसी में हैं, हम खिलाड़ियों को देख रहे हैं कि कौन सा खिलाड़ी कहाँ पर जो है वो फिट हो सकता है। तो भाई जब ऐसी आपकी पॉलिसी है तो आपने सीनियर प्लेयर्स को बिठाकर जूनियर्स को या नए लड़कों को मौका क्यों नहीं दिया? आपने पूरी सीरीज में जितने नए लड़के पाकिस्तान लेकर गया है उन्हीं नए लड़कों को आपस में एक्सचेंज कर रहे हैं, और कभी किसको खिलाने कभी किसको खिलाने। भाई अब अगर आपने रोटेशन पॉलिसी करनी है तो आप सीनियर्स को बिठाएं एक दो मैचेस। आपने चार मैचेस उनको दे दिया ना शुरू के, कोई रिजल्ट नहीं निकला, तो अब उनको बिठाएं, जिनको आप लेकर गए उनको मौका दें। आज पाकिस्तान ने प्लेइंग इलेवन में खज ये मारी कि ओपनर रिजवान और साइम की जगह साइम की जगह जो है वो हसीबुल्लाह को टीम में ऐड किया और साइम को ड्रॉप किया। ठीक है, मज़ीद आगे जाएंगे, आपको इफ्तिखार भी नज़र आएंगे, बाबर भी नज़र आएंगे, रिजवान भी नज़र आएंगे आज की प्लेइंग इलेवन में।
उसके बाद साहिबज़ादा फरहान एज यूजुअल पिछले मैच में भी थे, इसमें भी खेल रहे थे। आज आज़म खान का मौका मिलना चाहिए था इधर आपके चौथे नंबर पे या पाँचवें नंबर पे। आप साहिबज़ादा को ऊपर लेकर आते फरहान को और आज़म खान को नीचे लेकर जाते, रिजवान और बाबर को कम अज़ कम आज के मैच में रेस्ट देते ताकि जो बेंच स्ट्रेंथ हमारी है इस पर जो है वो थोड़ा सा पता चल सके कि कितनी पावर में है और कितना इनके अंदर मतलब टैलेंट टैलेंट तो मौजूद है लेकिन उनको इम्प्रूव कहाँ करना है वो देखना था। लेकिन फिर वही हुआ, पांचवा मैच भी जो है वो सीनियर्स प्लेयर्स को दिया गया, उस पर आगे उन्होंने क्या खज मारी है, क्या रोना धोना किया है वो आगे वीडियो में जाके आपको बताऊंगा कि किस तरह मैच को जो है वो लो स्कोरिंग लो स्कोरिंग मैच की तरफ लेकर गए। ठीक है, आगे जो चेंजिंग हुई वो उसामा मीर की दोबारा एंट्री हुई वसीम जूनियर की जगह पे। हारिस रऊफ को आज रेस्ट दिया, बहुत अच्छा फैसला। मैं वही बात कर रहा था कि जब आप यंगस्टर्स को लेकर गए हैं तो सीनियर्स को रेस्ट दें, जब आपको पता है कि आप सीरीज़ हार चुके हैं। हाँ, अगर ये होता कि डू एंड डाई मैच होता, आपने सीरीज़ जीतनी होती तो फिर आप सीनियर्स को लेकर जा सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं था। ये सीरीज़ हम हार चुके थे। हारिस रऊफ को अच्छा हुआ आज रेस्ट दिया, उनका रेस्ट बनता भी था। अब्बास आफरीदी को जो है वो टीम में शामिल किया उनकी जगह पर। दो मैच इसका बल जो कहा जा रहा था कि उनके पता नहीं कहाँ का पेन हो रहा है, तो फाइनली अब्बास आफरीदी ने वैसे तो आज एक ही ओवर करवाया, लेकिन आगे चल के हाईलाइट पे अब बात करते हैं, हाईलाइट पे क्या सीन हुआ आज। पाकिस्तान ने टॉस जीता, बैटिंग की जो है वो कबूल करी, बैटिंग करना पसंद करी पाकिस्तान ने। और फिर रिजवान और हसीबुल्लाह हसीबुल्लाह को एज ओपनर साइम अयूब की जगह पर आज खिलाया गया, उन्होंने बैटिंग का आगाज़ किया। हसीबुल्लाह पहले ही ओवर में तीसरी गेंद पर जो है वो कैच आउट हो गए। टीम साउथी आई थिंक, हाँ साउथी गेंद करवा रहे थे, उनकी बहुत अच्छी गेंद थी जिस पर वो आउट हुए। हिट करने गए, दो गेंदें डॉट कर चुके थे तो ऑब्वियसली हिट करने की तरफ जाना था तो वो आउट हुए। फिर उसके बाद बाबर और रिजवान की जोड़ी फिर क्रीज पर आई और बिल्कुल तकरीबन कोई तीन चार के रन रेट से इन्होंने बैटिंग करना शुरू करी और पचास रन तक या तिरपन रन तक जो है वो इसी रफ्तार से खेलते रहे। और उसका नतीजा ये निकला कि तिरपन पे दसवें ओवर में पाकिस्तान की दूसरी विकेट बाबर आजम की सूरत में गिरी, जिनको इससे पहले दो कैचेस उनके ड्रॉप हुए और दो ईजी कैचेस, बिल्कुल इजी कैचेस हाथों में आकर निकले न्यूजीलैंड के बॉलर्स के, लेकिन वो इसका फ़ायदा नहीं उठा के नहीं उठा सके। और 24 गेंदों पे आई थिंक तेरह रन की एक बहुत सुस्त रफ्तार पचास चालीस पचास की स्ट्राइक रेट से बैटिंग करी थी, इसका इख्तिताम हुआ। तिरपन पे पाकिस्तान की जब दूसरी विकेट गिरी और दस ओवर हो चुके थे तो वहाँ से जो है वो फिर फ़ख्र हमारे फ़ौजी भाई इन फायर हुए और उन्होंने क्या धमाकेदार बैटिंग करी आज। ग्राउंड के चारों तरफ उस बंदे ने छक्के मारे, चार छक्के एक चौका मारा, लेकिन उसकी इनिंग का भी जल्दी ही खात्मा हुआ। अपना काम वो कर चुका था। अट्ठासी में पाकिस्तान की तीसरी विकेट जब गिरी।
तो आई थिंक तेरह या चौदह ओवर थे, तो वो मतलब माहौल सेट कर चुका था बाबर और रिजवान की सुस्त बैटिंग के बाद, जो उन्होंने इतना मतलब सुस्त खेला कि 10 ओवर में आपका तिरपन, ग्यारहवें ओवर में तिरपन स्कोर था और पाकिस्तान का दूसरा विकेट जब आउट हुआ, फिर फ़खर आए, उन्होंने अपना नेशनल गेम खेला, आज दूसरी या तीसरी गेंद पे ही छक्का मारा। जब आप अपना नेशनल गेम खेलेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, आपको पिच से भी सपोर्ट मिलेगी। चौथे मैच में आपने फ़खर को देखा था बिल्कुल out of control, out of match, पता नहीं किस तरह से समझ ही नहीं आ रहे थे उनको, और वो बिल्कुल डॉट डॉट किए जा रहे थे, स्ट्राइक रोटेट की तरफ जा रहे थे, लेकिन आज उन्होंने आके अपना नेशनल गेम खेला और उसका फ़ायदा पाकिस्तान को हुआ ना, तो ये सीन रहा। फिर अट्ठासी पे पाकिस्तान की तीसरी विकेट गिरी, फ़खर अपना काम कर चुके थे। फिर रिजवान और नवाज़ आपस में खेल, इफ्तिखार आए, सॉरी इफ्तिखार साहब भी जल्दी आउट हो गए। <laughs> वो जब आउट हुए तो वो भी देख रहे थे भाई क्या हो गया मेरे साथ। फिर नवाज़ और इस तरह उसामा, शाहीन आते रहे चलते रहे। अब्बास आफरीदी की यार मुझे समझ नहीं आती, इनको जब भी मतलब बैटिंग मिली है इस बंदे ने डोमिनेट किया है, मतलब बड़ी हिटिंग की तरफ भी किया है इसने, बड़ी हिटें भी मारी हैं, जैसे आज आती उसने छक्का मारा। तो मतलब ये पाकिस्तान को अगर अब ये हम देखते हैं ना जिस तरह के शाहीन के बारे में कहा जाता है कि हिटिंग कर सकता है, तो हमें अब्बास आफरीदी एक अच्छा बॉलर और एक अच्छा हिटर भी इन फ्यूचर मिल सकता है, उसकी हिटिंग एबिलिटी जो है वो आज देखने को मिल रही थी। ठीक है नाज़रीन, यहाँ तक आज का जो है वो सिनेरियो रहा। बीस ओवर में 135 जस्ट 135 रन जो है वो पाकिस्तान कर चुका था, और ये वो मौका था जब आधे से ज़्यादा लोग जो है वो मैच स्किप करके सो चुके थे दोबारा कि भाई अब कौन अपनी नींद ख़राब करे, ये तो फिल एन आएगा और आठ से दस ओवर में ही 135 मारेगा <laughs> और काम तमाम हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, इसके बरक्स हुआ बिल्कुल। शाहीन शाह अफरीदी पहला ओवर करवाने आए, पहला ओवर डाला उन्होंने, और बिल्कुल एक नई चीज़ देखने को मिली आज कि नवाज़ को दूसरा ओवर दिया। नवाज़ आए जब दूसरे ओवर में तो उन्होंने रचिन रविंद्रा को जो है वो आउट किया। आज ये डेविन कॉनवे की जगह पे खेल रहे थे रविंद्रा, और इन्होंने बॉलिंग भी करी आज। तो उनको जब दूसरे ओवर में आउट किया तो थोड़ा सा मोमेंटम बना पाकिस्तान का, लेकिन फिर उसके बाद फिल एलन ने एक अच्छी बैटिंग करी, अच्छी बैटिंग करना शुरू करी, थोड़ा सा स्टार्ट लिया, लेकिन पाँचवें हाँ पाँचवें ओवर में जब ज़मान खान अपना पहला ओवर करवाने आए तो उन्होंने एक स्लोअर वन पे फंसाया उन्हें, वो बड़ी हिट लगाने गए और साहिबज़ादा फरहान ने क्या खूबसूरत कैच पकड़ा डाइव मारते हुए, बड़ा बेहतरीन कैच। हसीबुल्लाह खान, सॉरी मैं साहिबज़ादा का नाम ले रहा हूँ, हसीबुल्लाह खान ने बड़ा ही ज़बरदस्त कैच पकड़ा, बहुत अच्छी फील्डिंग हसीब की तरफ से देखने को मिली आज। ओवरऑल पाकिस्तान ने एक अच्छी फील्डिंग भी करी आज, गो के एक दो कैचेस ड्रॉप हुए, एक हाँ एक, लेकिन फील्डिंग भी देखने को मिली आपको, रन आउट आपको देखने को मिले, अच्छे कैचेस आज आपको देखने को मिले पाकिस्तान की तरफ से। तो फिल एलन के आउट होने के बाद जो है वो एक उम्मीद जागी और वहाँ से पाकिस्तान ने जो है वो थोड़ा सा कमबैक किया, लेकिन पाँचवें ओवर में आई थिंक हाँ पाँचवें ओवर में फिल एलन जब आउट हुए तो दस ग्यारह ओवर तक जो है वो टिम सेफर्ट, हाँ टिम सेफर्ट के साथ योंग खेल रहे थे, तो उन्होंने एक अच्छी जो है वो बैटिंग शुरू करी और थोड़ा सा मोमेंटम बनाना शुरू करा, लेकिन फिर पाकिस्तानी बॉलर्स ने कमाल किया और फिर ओवर के हिसाब से जो है वो न्यूजीलैंड की विकेटें गिरती रही, बारहवें ओवर में, तेरहवें ओवर में, चौदहवें ओवर में, और इस तरह ऑल आउट टीम हंड्रेड से पहले ऑल आउट हुई न्यूजीलैंड की टीम और पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी विक्ट्री 42 रन्स की जो है वो अपने नाम करी। आज के मैन ऑफ द मैच रहे इफ्तिखार अहमद साहब, को कि बैटिंग में कुछ नहीं कर सके लेकिन बॉलिंग ने उस बंदे ने कमाल किया, तीन विकेट्स जो है वो ली, लेकिन नवाज जो है वो पहले मोमेंटम बना चुके थे शाहीन के साथ मिलकर, स्कोर उन्होंने रोका, अपने तीन शुरू के तीन ओवर में दो विकेटें ली, जिससे न्यूजीलैंड थोड़ा सा बैकफुट पर हुआ और एक रन आउट चूँकि वो जमान की थ्रो थी लेकिन रन आउट जो है वो इफ्तिखार ने किया था। एक मतलब अच्छी आज फील्डिंग भी देखने को मिली, अच्छी बॉलिंग भी देखने को मिली, बैटिंग में जो है वो बिल्कुल डिसअपॉइंट किया। सीनियर्स का आज खेलना बनता नहीं था, आप यंगस्टर्स को मौका देते क्योंकि अपने सीरीज से तो हासिल करना नहीं था ना, आपको शिकस्त या विन का कोई आपके नज़दीक कोई फ़ायदा नहीं था, तो कम अज़ कम आप यंगस्टर को मौका देते, हमें पता चल जाता कि क्या है। ठीक है, तो भाई सीन कुछ ऐसा रहा आज का। तो इस तरह सौ से पहले न्यूजीलैंड की टीम जो है वो ऑल आउट हो गई। तो मैंने सोचा हाईलाइट पे बात करूं। कप्तानी पर आते हैं, शाहीन शाह आफरीदी की एक अच्छी कप्तानी देखने को मिली। आज उनका सेंस थोड़ा बहुत काम कर रहा था कि उन्होंने देखा कि स्पिनर्स को थोड़ी बहुत मदद मिल रही है मैच में, तो उन्होंने दूसरा ओवर ही एक नवाज की सूरत में एक स्पिनर से करवाया ताकि अर्ली ऑन विकेट्स मिल सके और थोड़ा स्कोर को रोका जा सके। वही हुआ, पाकिस्तान अपने इस प्लान में जो है वो एग्जीक्यूट पाकिस्तान ने किया, कप्तान ने किया कि अच्छी कप्तानी। इस लिहाज से आप देखें ना कि जब स्पिनर्स को थोड़ी बहुत उससे बेनिफिट मिल रहा था पिच से, तो उस बंदे ने दूसरे ओवर से लेकर तकरीबन सत्तरवें ओवर तक, सत्तरवें ओवर तक जो है वो कितने ओवर बनते हैं तकरीबन कोई पंद्रह सोलह ओवर बनते हैं, उसने स्पिनर्स को लगाए रखा। अगर एक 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 एंड से तो मतलब मुसलसल स्पिनर ही बॉलिंग करवाते रहे, दूसरे एंड से कभी कभी फास्ट बॉलर आ जाते थे जब किसी की अगर एवरेज जो है वो मुकम्मल हो जाती थी, लिमिट मुकम्मल हो जाती थी। तो ये सीन था, मतलब एक एंड से आपको स्पिनर्स ने जो है वो स्कोर को रोके रखा। ज़मान खान ने आपका जैसे मेन बॉलर था आज हमारा, तो उसने जो है वो एक ओवर करवाया, उसको भी एंड के ओवर के लिए रख लिया था क्योंकि लो स्कोरिंग मैच था। डेथ ओवर में ज़मान खान जो है वो अच्छी बॉलिंग करवाते हैं। अब्बास अफरीदी ने भी एक ओवर करवाया, बाकी चार चार ओवर जो है वो बारह ओवर तकरीबन स्पिनर्स ने अपने पूरे करवाए। आफरीदी भी अपना चौथे ओवर में जो है वो आखिरी बॉल मारा जो उन्होंने, उसके बाद इनिंग का भी ख़ात्मा हो गया न्यूजीलैंड की सत्रहवें ओवर में ही। तो ये एक खूबसूरत कप्तानी भी रही आज की। आज कुछ अलग जो है वो मूड में आए हुए थे हम लोग। हमारा जो पहले का जो बॉलिंग यूनिट मशहूर हुआ करता था, उसी ने कम बैक किया और उसी ने ही जो है हमारे को इस पहली फ़तह से जो है वो हम किनारा करवाया। एक अच्छा संडे आज आपका गुजरेगा ये न्यूज़ देखकर। फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।